है सब लोग जॉइंग हो गया है हमारे साथ तो जो लास्ट अपना चाप्टर था उसको मैं अडिस्स कर रहा हूँ प्लीज आप सब लोग अपने माइक्स मूट कर लीजे करें है था कि बढ़ू आगे बढ़ू कि को भर्यक्र था कि करेंग्ट हो गया है बने कि कि अ उप जो कि हमारे जो cash flow quadrant है इसमें रहने का मतलब क्या है अगर आप e e में रहते हैं अगर आप e quadrant में रहते हैं तो आपका base है security security मतलब क्या आप ढूंडेंगे हमेशा कि हमको एक safe secure job मिले उसमें payment अच्छी होनी चाहिए benefits अच्छे होने चाहिए benefits मतलब कैसे benefits benefits मतलब हावरजी connect होगा है तो मैं कर रहा हूँ आपको जैसा हम लोग बात कर रहे थे कि हम लोग अलग कोडरेंट्स की बात कर रहे थे रोगर टियो सागे साव ने चार कॉडरेंट्स थे सब पूरे दुनिया को बाढ दिया और कॉडरेंट्स में रहना मतलब इस माइंडसेत के साथ रहना तो एक माइंडसेत समझते हैं किसी को तो इसका mindset समझना बहुत important है और अगर यह किताब आप properly पढ़के जब जाओ किसी के पास तो आपको एक तरह से पहले से ही मालुम होगी सामने वाला क्या बोलने वाला है और आपका एक mindset आपका clear रहेगा कि यह मुझे इस बंदे से यह बास सुनने मिल सकती है जैसे अगर ए आपको कुछ काम करना है तो वो करो खुद से if you want to do something right you have to do it by yourself यह इनका में मोटो रहता है यह सर्जन को आप देखेंगे वो कभी भी किसी और सर्जरी नहीं करायागा वो कुद सर्जरी करायागा we being physiotherapist हम लोग खुद से patient को देखना जाता पसंद करते हैं manual therapy में हम लोग अपने हाथ से patient को manipulations देना जाता पसंद करते हैं rather than किसी और को देने के लिए तो दुकानदार को आप देखेंगे तो वो लोग भी वो खुद जब तक गल्ले पर नहीं बैठेंगे तब तक वो satisfied नहीं रहेंगे उनको लगेगा कि नहीं है हमारा जो turnover रहेगा वो कम हो जाएगा तो यह self-employed बंदे की एक बहुत बड़ी कमजोरी होती है कि अगर करना है अगर सही से तो करो खुद से उसका नारा ही यह रहता है और इसलिए वो बंदा पूरी तरह से depend करता है खुद के ऊपर अगर उसे कुछ हो गया चाहे वो बिमार पड़ जाए चाहे वो किसी कारेंट से अपने काम पर ना चाहता है तो उसकी इंकम अल्मोस्ट खतम हो जाती है यही अगर हम लोग बात करते हैं B-Codrant के तो यह लोग बोलते हैं हम एक टीम के साथ काम करना चाहते हैं जिस टीम में सबसे बेस्ट कॉलिटी के लोग यह माइंडसेट अपन लोगों को प्रपेर करना है हम जो काम कर रहे हैं इसमें हम कुछ लोगों को सेलेट कर रहे हैं ताकि हम अपनी टीम बना सके यह बिजनस माइंडसेट हम लोगों को रखना है क्यों क्यों कि हो सकता है मेरी टीम में ENT surgeon है, orthopedic surgeon है, मेरी टीम में engineers है, मेरी टीम में teachers है, मेरी टीम में highly qualified government professionals है, कि सब लोग मेरी टीम है, तो मैं हो सकता है कि मैं किसी चीज में अगर पीछे हो रह भी गया, तो यह लोग, इन लोगों का जो mindset है और इन लोगों के साथ जो, इनकी जो skills है, इनको में utilize क कर सकता है, तो यह टीम का एक बहुत बड़ा benefit होता है, दूसरा benefit क्या है टीम का, कि आपके साथ, अगर तीम दो तरहागी होती है, एक अगर उस पुरी टीम में आप सबसे ज़्यादा intelligent इंसान हो, तो tension वाला काम है, बट अगर आप leader तो हो ही, लेकिन आपके अलावा भी कई सारे intelligent लोग उस टीम में हो, तो जादा better है, क्यों? क्योंकि आप, हो सकता है, आपका जो काम करने का तरीका हो थोड़ा अलग हो, दूसरे लोगों का थोड़ा सा अलग रहेगा, लेकिन अगर same set of rules follow करते हुए, अलग-अलग तरीके से लोग काम कर रहे हैं, और अपनी intelligence के हि हिसाब से वो लोग काम कर रहे हैं, तो वो आपके लिए जादा beneficial है क्योंकि उस चीज़ को भी आप reap out कर पाओगे, तो इसी लिए business owners जो होते हैं, और self-employed लोगों में यही फर्क है, self-employed बंदा जो रहता है, वो generally सबसे smartest person रहता है, अगर team है उसके पास तो भी, और business owners जो हैं, उनसे कही ज़्यादा smart लोग अपनी team में include करते हैं, जैसे for example, मैजस college में था, उनका जो ओनर थे, उनका educational background, commerce का था, बट उन्होंने कही सारे doctors को हायर कर लिया, तो hospital बना लिया, तो इस तरह से जो जो बी-coordinate के लोग रहते हैं, तो इस तरह से जो बी-coordinate के लोग रहते i-coordinate के लोग बोलते हैं कि मैं जो पैसा दूँगा उससे मुझे return कितनी मिलने वाला, इसको बोलते है ROI, return on investment, मैंने अगर पैसा डाला, तो उससे मुझे पैसा कितना मिलिया वाला, चाहे वो stocks, bonds में हो, चाहे वो gold में हो, चाहे वो जमीन में हो, real estate में हो, या दूसरे प्रकार के लोग रहते हैं, उस प्रकार के mindset के साथ वो लोग आगे बढ़ते हैं और उसके हिसाब से वो लोग पैसा कमाते हैं, और पांफ़े चाप्टर है कि एक entrepreneur का mindset क्या है, तो यहां से लेकर आठवे चाप्टर, नौवे चाप्टर तक, फाइव तु नाइथ चाप्ट तो Sandeep, आप अपने अपने बारे में और इस बुक के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे जो चाप्टर समने डिसकस किये Hello Sandeep Yes sir इस इन चाप्टर के बारे में आप तो चाहेंगे कुछ ऐसे पॉइंट्स जो शायद मैं नहीं कवर कर पाया Sir ऐसे तो आपने बहुत अच्छे से सारा चीज समझा दी है बट मेरे पॉइंट अव्यू से कुछ पॉइंट्स में भी बोलना चाहूँगा कि जो एक एक जितने भी कॉडरेंट्स हैं उतके काम को तो डिसक्राइब करते हैं यह मेरा पॉइंट आज की पड़ा तो मुझे अच्छा लगा बहुत बढ़ी है बहुत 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 ही जबल दोस्त और भरत जी आज का डिसकुशन जो था हम लोगों का हलांकि आप एक नए पार्टिसेपेंट हैं हमारी आज की मीटिंग में हम लोगों अभी आपसे प्लान डिसकुस नहीं किया है लेकि फिर भी आपको हमारी टीम मीटिंग कैसे लगी क्यों कि हम लोग education के उपर काम कर जा है और जा Sandeep जी नहीं पताया कि mindset change करना बहुत जरूरी है तो हम लोग यह जो पूरा section है यह उसी के लिए है मेरा और होवर कितना रहेगा मेरी टीम में कितने लोग रहेंगे मुझे कितने benefits आएंगे तो हमारी हमको एक vision डेवलप करनी रहती है जिसके लिए हमारी जो educational institution है जिसका नाम है Brit Worldwide यह हम लोगों को help करती है इसमें mentorship programs होते हैं इसमें online app के थ्रू कई सारे videos और audios होते हैं इस तरह की कई सारी books होती है जो हमको हमारे mindset को change करने में help करती है तो आज की meeting में सबसे अच्छा क्या लगा वराजी आपको? Unmute कर दीज़े sir एक से क्या वराजी तो सबसे best क्या चीज़ लगी है आपको आज की meeting में हालो हावरजी आरी यह आवाज आरी है हाँ आवाज आरी है मेरी बिल्कुल बिल्कुल आवज आरी है मेरे से बात करना आपकी? हाँ हाँ मैं आपी से पूछ रहा हूँ यह जो आज की जो हम लोगों का जो अज प्रेजंटेशन रहा था हमारी की इसमें सबसे अच्छा क्या लगा आपको? आरी हाँ तो अच्छा लगा हूँ जी सबसे बेस्ट चीज़ क्या हाँ हालो जी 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 आवज आरी है हालो बैक्राउंड में काफी नोज है आपके तो फोर असा उसको कैंसर कर दीजे जी तो भरत जी अभी आपने प्लान देखा है बिजनस प्लान देखा है हालो हालो बरजजब जी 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 और out अब थोड़ा सा अगड़ जाओ आए आवाज आवक आवाज आरही है आअ around आढ़ब अखी बहुत डिस्टरूर में मुझे जी जैनी, पुए जी लुट्री पूर्टी लुट्टिक टीज करते हैं आलो आज बात करते हैं वाहलो पूर्ट आवाज नहीं आ रही है ठीक है, हम लोग आपको कॉल करते हैं और कॉल बात करते हैं तो आज की मीटिंग में यहीं खतम करना चाहूंगा आप लोगे कुछ अगर सवाल हो या कुछ बिसकस करना चाहें अपने पॉइंट रखना चाहें तो यहीं पे अपने लोग आज का आज की मीटिंग खतम करते हैं और कल अपन लोग जो नाइंथ चाप्टर तक अपन लोगों को सारी चीज़े पढ़ना है ठीक है तो कैन भी क्योंकि मैं बिंदु सर्प्राइज देना चाहता हूं हम लोग ये बुक पूरी पढ़के और फिर उसके बाद हम लोग बिंदु सर्कों इन्वाइट करेंगे और लोग बिंदु सर्प्राइब करेंगे तो उससे पहले अगर हम लोगों ने इसको पढ़ लिया तो हम लोगों को बहुत अच्छे समझ में आएगा और इसको अपलाय कैसे करना है अमारे अम्बी बिसनस में वीडी चीज़ में समझ पाएंगा तो अपको बस आपको करना तो चले भी पार थे हैं पर दिक्कत नहीं है अगर ऑफिनेटली थोड़ा थोड़ा हम भी पढ़ते रहे के आप पी पताते रहना तो कैसे थोड़ा क्लीर हो जाएगा कंसरब्द येस तो चले श्ले करते हैं अल्द बैस आप सेर अप्रेंगा और प्रेस्ट आप्रों के और झाल झाल झाल